नमस्कार, DELICIOUS FOOD RECIPE में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे एकदम नई और यूनिक मिठाई, जिसका नाम है मावा ब्रेड बर्फ़ी, और जिसको बनाना एकदम आसान और जल्दी से बन के तैयार हो जाती है। और ये सारा सामान इजीली से हमारे घर में आसानी से मिल जाता है और इसको बनाना एकदम आसान और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, आधे घंटे में बन के हमारी मिठाई तैयार हो जाती है। तो हम इस, इसके लिए लेंगे हम यहाँ पर मैंने सात से आठ ब्रेड ली हैं और आधा के जी मैंने फुल क्रीम का दूध लिया है, और आप चाहे गाय या भैंस का दूध ले सकते हो। और एक मैंने यहाँ पर मिल्क पाउडर, एक कटोरी मिल्क पाउडर लिया और एक कटोरी मैंने यहाँ पर चीनी ली है। लेकिन दूध यहाँ पर कच्चा लेना है क्योंकि हमने इसका मावा बना के तैयार करना है। आप यहाँ पर गाय या भैंस का जो भी दूध आप ले सकते हैं। तो इसके लिए लेंगे पहले हम जो ब्रेड है उस ब्रेड के साइड का हम एक कैंची से या आप चक्कू से, जिससे भी आप कंफर्टेबल हो, आप उस चेन को कट कर सकते हैं। हमने चारों साइड से ब्रेड को अच्छी तरह से हमने इसको कट कर लेना। अगर आप नहीं काटना चाहे तो भी इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन काटने से हमारे ब्रेड में थोड़ी सफाई आ जाती है। तो मैं इसको यहाँ से साइड से चारों तरफ से इसको हम कट कर लेंगे और ब्रेड के हम चार पीस में कट करेंगे। पहले हम बीच में से काटेंगे ब्रेड को, फिर उसके हम दो पीस और कर देंगे और फिर अगले के पीस के हम अगले दो पीस और कर लेंगे। हमने इसी तरह से अपनी सारी ब्रेड को कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने एक ब्रेड को कट कर लिया है। अब काटेंगे हम अपने दूसरी ब्रेड। दूसरी ब्रेड को भी हमने सेम उसी तरह से कट करना है। पहले हम साइड में से चारों साइड से कट करेंगे इसको। यहाँ से मैंने ऐसे इसको कट कर लिया है। आप चाहे कैंची या चक्कू से आप जिससे भी काटना चाहें उससे आप इसको कट कर सकते हैं, लेकिन कैंची से थोड़ा ईजिली और हमारी ब्रेड अच्छी तरह से सफाई से कट जाती है। तो यहाँ पर कैंची से ज़्यादा अच्छे से कट जाती है ये हमारी ब्रेड। तो हमने इसी तरह से सारी ब्रेडों को हमने कट कर लेना है। यहाँ पर हमने सारी ब्रेड को अपनी को कट कर लेंगे। तो अब हम अपनी ब्रेड को फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने एक यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, जिसमें मैं यहाँ पर देसी घी यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे इसको रिफाइंड में भी फ्राई कर, कर, कर सकते हैं। मैं यहाँ पर वीटा घी है मेरे पास, संप्रीति का, मैं वो घी यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो रिफाइंड में भी इसको फ्राई कर सकते हैं, लेकिन देसी घी का ब्रेड में कुछ ज़्यादा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर हमने घी को मेल्ट होने तक इसको करना है। हमारे यहाँ पर घी मेल्ट हो गया और अच्छी तरह से गर्म भी हो गया है। फ्राई करेंगे अपनी ब्रेड। ब्रेड हम इसमें डाल देंगे अपनी। यहाँ पर हमने चार से पाँच पीस अपने ब्रेड में घी में डाल दिए हैं और इसको हमें हल्का गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। इसको हमें पलटी करते हुए इसको हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है।
लेकिन घी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा अच्छा आता है इसमें। आप चाहे तो रिफाइंड में भी इसको कर सकते हैं। यहाँ पर हमने देखो इस तरह का कलर हमने लेके आना हमारे ब्रेड में। तो कितनी बढ़िया हल्की गोल्डन हो फ्राई हो गई हमारे ब्रेड। इनको अब हम साइड में कर लेंगे। हम अब दूसरी ब्रेड और पीस इसमें डाल देंगे। तो हमने इसको यहाँ पर फ्राई कर लिया है। अब इसको हम यहाँ से एक एक करके अपने ब्रेड को निकाल लेंगे। तो कितना बढ़िया कलर आया है। हमने इसी तरह से अपनी ब्रेड को फ्राई कर लेना है। जो अब अब हमने ब्रेड डाली थी उनको भी हम ऐसे चम्मच की मदद से पलटी कर देंगे। पलटी करते हुए हमने सारी ब्रेड को हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। हमारी ये ब्रेड भी फ्राई हो गई है। अब इसको साइड में, इनको हम साइड में कर लेंगे और दूसरी ब्रेड इसमें हम ऐड कर देंगे। अब हमने दूसरी ब्रेड का पीस हमने डाल दिया। हमने जितने भी ब्रेड हमने कट की थी सारी ब्रेड ऐसे ही हमने सेम तरीके से सारी ब्रेड हमने यहाँ पे फ्राई कर लेनी है और इनको फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता बिल्कुल भी। यहाँ पर हमने सारी ब्रेड को फ्राई कर लिया। बनाएंगे हम चाशनी। चाशनी के लिए लेंगे यहाँ पर एक पतीला जिसमें हमने जो एक कटोरी चीनी ली थी हम वो चीनी डालेंगे और जितनी चीनी है उससे हम आधा इसमें पानी डालेंगे। जब तक हमारी चीनी मेल्ट नहीं होती तब तक इसको हमने लगातार चलाते रहना है। नहीं अगर नहीं चलाएंगे तो हमारी चीनी नीचे जम जाएगी और हमारी चाशनी ख़राब हो जाएगी। तो हमने इसी तरह से इसको लगातार चलाते हुए हमने इसको बॉईल लेके आना है। यहाँ पर हमारी चीनी देखो अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। इसको हमने अब पाँच से सात मिनट तक इसको हमने अच्छी तरह से बॉईल लेके आना है। यहाँ पे हमारी चीनी भी बॉईल आग चाशनी भी बॉयल आ गई है। हमें इसी तरह से इसको बॉईल लेके आना है हमारी चाशनी को। हमारी यहाँ पर लगभग चाशनी बन के तैयार हो गई है। अब यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे और हमने चाशनी को ठंडा नहीं करना बिल्कुल भी। हमने गर्म चाशनी के अंदर ही अपनी ब्रेड जो हमने फ्राई की थी वो ब्रेड को हम इसमें चाशनी में डिप कर लेंगे। हम एक फोक की मदद से इसमें डिप करनी हमने और ज़्यादा देर तक इसमें हमने ब्रेड को नहीं छोड़ना। अगर ज़्यादा देर तक हम ब्रेड को इस चाशनी में छोड़ देंगे तो हमारी ब्रेड नरम हो जाएंगी। इसको हमने एक मिनट के अंदर ही अपने चाशनी से बाहर ब्रेड को निकाल लेना है और अगर ज़्यादा देर तक इसको हम छोड़ देंगे तो हमारे ब्रेड का क्रंचीपन दूर ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर एक थाली लेंगे, थाली के ऊपर हम छलनी लगाएंगे। छलनी हमने इसलिए लगाई है जो भी इसमें हमारी ब्रेड में एक्स्ट्रा चाशनी होगी वो चाशनी हमारी थाली में टपक जाएगी। अगर हम नीचे थाली नहीं लगाएंगे, डायरेक्ट हम थाली में अपनी ब्रेड निकाल देंगे छलनी के बगैर तो हमारी ब्रेड सॉफ्ट हो जाएंगी। तो इसलिए हमने छलनी के ऊपर हमने ब्रेड को रख लेना है। यहाँ पर देखो चाशनी में से हमारी ब्रेड निकले, कितनी शाइनिंग आई हुई है हमारी ब्रेड में। तो हमने इसी तरह से अपनी सारी ब्रेड को चाशनी में डीप करते हुए इसको हमने छलनी पर निकाल लेना है। और इसको हमने इतना ध्यान रखना है, चाशनी में ज़्यादा देर तक ब्रेड नहीं छोड़नी हमने। अगर ज़्यादा देर तक हमारी ब्रेड रह जाएंगी तो हमारी ब्रेड ख़राब हो जाएंगी और हमारे ब्रेड का क्रंचीपन ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने सारी ब्रेड को ऐसे ही डीप करते हुए चाशनी में से निकाल लेना है और सारी ब्रेड को हमने छलनी में निकाल लेना है। यहाँ पर हमने सारी ब्रेड तैयार कर ली है। अब बनाएंगे अपना मावा। उसके लिए लेंगे कढ़ाई जिसमें हमने जो दूध लिया था वो दूध डाल देंगे हम इसमें अपना। अब डालेंगे इसमें हमने जो मिल्क पाउडर लिया था वो मिल्क पाउडर डालने से क्या है कि हमारा मावा थोड़ा जल्दी बन के तैयार हो जाता है। अगर आप मिल्क पाउडर यूज़ नहीं करना चाहते तो आप आधा के जी दूध की जगह आप एक के जी दूध भी ले सकते हैं। मावा मिल्क पाउडर डालने से क्या है कि हमारा मावा भी जल्दी बन के तैयार हो जाता है और हमारा टाइम भी बचता है। तो इसलिए मैं यहाँ पर आधा कटोरी मावा यूज़ कर, मिल्क पाउडर यूज़ कर रही हूँ ताकि हमारा मावा जल्दी से बन के अच्छी तरह से तैयार हो जाए। यहाँ पर इसमें हमने गैस को ऑन कर दिया और हमारा इसको हमने तब तक लगातार चलाते रहना तब तक हमारा दूध बॉयल नहीं आ जाता और हमारे दूध जो हमने मिल्क पाउडर डाला है उसके लम्स सारे ख़त्म हो जाएं। यहाँ पर हमारा दूध भी बॉयल आ गया है। मिल्क पाउडर डालने से हमारा मावा को बनने में 10 से 15 मिनट भी नहीं लगती। अगर हम अकेला दूध का मावा बनाएंगे तो उसमें हमें टाइम ज़्यादा लगता है, तो इसलिए हमें मिल्क पाउडर डालने से हमारा मावा जल्दी बन के तैयार हो जाता है। देखो हमारा कितना दूध रेड्यूस हो गया है। अब डालेंगे इसमें हम एक चम्मच घी डालेंगे। घी डालने से हमारे मावे में टेस्ट ज़्यादा आता है और हमारा मावा नीचे चपकता नहीं है। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच घी यूज़ किया। अगर आप घी यूज़ नहीं करना चाहते तो इसको हमने लगातार चलाते रहना है। यहाँ पर हमारा देखो कितना गाढ़ा भी पेस्ट बन के तैयार हो गया हमारे दूध का। अब डालेंगे इसमें हमने जो चाशनी बना के तैयार की थी वो चाशनी को मैंने छान लिया था और उसकी हम चार चम्मच ऐड करेंगे। आप मीठा आप इसमें अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बार चाशनी डालने से हमारा दूध वापस एक बार फिर से पतला हो जाएगा, लेकिन इसको हमने लगातार चलाते हुए इसको हमने डो के फॉर्म में लेके आना है। देखो हमारा दूध कितना पक गया और हमारा मावा बन के लगभग तैयार हो गया। हमारा दूध देखो डो की फॉर्म में आने लगा है, तो इसको हमने लगातार चलाते रहना है। अब यहाँ पर हमारा मावा बन के तैयार हो गया। अब यहाँ पर कर देंगे अपनी गैस को हमें बंद। यहाँ पर गैस को हमने बंद कर दिया और हम इसी कढ़ाई में इसको दो से तीन मिनट तक लगातार चलाते हुए इसको हमने हल्का ठंडा कर लेना है। आप चाहे तो इसको दूसरी थाली या प्लेट में भी आप इसको निकाल के ठंडा कर सकते हैं। मैं लेकिन इसी कढ़ाई में थोड़ी देर के लिए चलाते हुए इसको हम इसी में ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको लगातार चलाते हुए इसको हमने यहाँ पे ठंडा कर लेना है।
और मिल्क पाउडर डालने से कितना जल्दी हमारा मावा बन के तैयार हुआ है तो हमने मिल्क पाउडर डालने से हमारा टाइम भी बच जाता है। यहाँ पर हमारा खोआ ठंडा हो गया है, अब करेंगे अपने मावा ब्रेड बर्फ़ी की तैयारी। उसके लिए यहाँ पर एक प्लेट लेंगे जिसमें मैंने एक ब्रेड का पीस लिया और उस पर डालेंगे अपना मावा एक चम्मच से और इसको उंगली से ऐसे प्रेस करते हुए इसको हमें अच्छी तरह से इसके ऊपर सेट कर लेंगे। आप चाहे तो चम्मच से भी सेट कर सकते हैं, लेकिन जितना हाथ से फिनिशिंग आती है उतनी चम्मच से नहीं आती है। इसके ऊपर हम दूसरा पीस रख देंगे और इसको हल्का सा प्रेस करते हुए इसको एक दूसरे को हम चिपका देंगे। ऐसे ही हम दूसरा पीस लेंगे, उसके ऊपर भी ऐसे ही मावा लगाते हुए इसको हम सेट कर लेंगे। इसके ऊपर अब लगाएँगे दूसरा पीस, उसको भी प्रेस करते हुए ऐसे ही हमने तैयार कर लेना है। देखो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा बिल्कुल भी, इसमें आधा घंटे से भी कम टाइम लगता है इनको बनने में और कितनी बढ़िया बन के हमारी तैयार हुई हैं। तो हमने सारी ब्रेड्स मावा ब्रेड बर्फ़ी ऐसे ही बना के तैयार कर लेनी है। जो कितनी जल्दी बन के तैयार हुई है और इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर हमने सारी ब्रेड, मावा ब्रेड बर्फ़ी हमने अपनी तैयार कर लेनी है और मुझे कमेंट में बताना मेरी मावा ब्रेड बर्फ़ी कैसी लगी। और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल।